तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। आज हम लोग बताएंगे कि ranchi university का admit card आ चुका है और आप लोग डाउनलोड कैसे कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए अभी मैं पूरा प्रोसेस करके बताने वाला हूँ मोबाइल पे आपको कैसे करना है, और लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, डिस्क्रिप्शन में यहाँ आपका डायरेक्टली, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे करना है। यहाँ पे देख लीजिए बाईस छब्बीस semester 2 का admit card आ गया है, ठीक है। शुरू से एक बार बता देता हूँ कि आपको कैसे आना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग आइएगा गूगल पे और यहाँ पे लिखिएगा ranchi university, ठीक है। लिंक मैं दे दूंगा, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद इसको ऊपर उठाना है, ये आपका ये पेज नहीं खुलेगा, ठीक है। अब ranchi university का वेबसाइट चेंज हो गया है, इसको भी ध्यान में रख लीजिए, ठीक। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ranchi university का नीचे में, ठीक। देखिए शुरू से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये आपका एक नया यूनिवर्सिटी का, ये तीन चार दिन हुआ है खोले हुए, नया वेबसाइट इन्होंने खोला है, ठीक है, पुराना वाला को छोड़ के। इसको ऊपर उठाना है, ऊपर एकदम, एकदम ऊपर, एकदम ऊपर, एकदम लास्ट में आ जाइए, ठीक। और यहाँ पे लिखा रहेगा आपका, देखिए एग्जामिनेशन पोर्टल लिखा है, बस इसी पे आपको क्लिक कर देना है। डायरेक्टली आप लोग यहाँ पे आ जाइएगा। अब देखिए आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए आपको लिखा होगा admit card, ठीक है, इसी पे क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह से सेक्शन खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पे कोर्स सेलेक्ट करना है सबसे पहले, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे सेमेस्टर सेलेक्ट करना है, then यहाँ पे यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर। तो इस तरह से उठाइएगा, यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा आप लोग F Y U G P, ठीक है, यानी कि four year under graduate programme, ठीक है। Then आपको सेमेस्टर यहाँ पे सेलेक्ट करना है, semester 2। फिर आपको यहाँ पे रोल नंबर भी दे सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर भी दे सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अभी दे लेता हूँ। और यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ देना है, बस इतना चीज़ देना है, ठीक। तो चलिए मैं यहाँ पे दे देता हूँ डेट ऑफ बर्थ, और फिर यहाँ पे सर्च वाले बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ से आपका admit card हो जाएगा। चलिए मैं करके दिखाता हूँ खुद। तो देखिए इस तरह से आपका admit card आ चुका होगा, ठीक है। और इसको थोड़ा सा ऊपर उठाना है आपको, और ऊपर उठाना है, और ऊपर उठाना है। और यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है नोट्स, चलिए हम इसको पढ़ते हैं, ठीक है, और इसको जानते हैं। उसके बाद मैं बता दूंगा प्रिंट आउट कैसे निकाल लेना है, ठीक है। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बोला गया है महत्वपूर्ण निर्देश, ठीक है। और उससे भी पहले यहाँ पे आपके कुछ दिए गए हैं, जैसे कि सिग्नेचर दिया गया है, ये आपका सिग्नेचर रहेगा, सिग्नेचर ऑफ एग्जामिनी, ठीक है। फिर आपका प्रिंसिपल या जो भी है हेड ऑफ डिपार्टमेंट, उसका सिग्नेचर यहाँ पे रहेगा, ठीक है। तो आपका कॉलेज में जाके ये करवा लेना है और यहाँ पे आपका सिग्नेचर रहेगा, ठीक है। अभी मत कीजिएगा, कॉलेज में जाके कीजिएगा, सर से पूछ लीजिएगा उसके बाद एक बार।
नेक्स्ट यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण नियम हैं। बोला गया है कि परीक्षाएं प्रकाशित तिथि को निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार होंगी, विशेष जानकारी महाविद्यालय से प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, अगला है निर्धारित समय से आधे घंटे विलंब से आने पर विद्यार्थी को परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो आधा घंटा तक आते हैं अगर आप, मान लीजिए आपका नौ बजे है तो साढ़े नौ बजे तक ले लेगा, लेकिन साढ़े नौ से जहाँ भी आप लेट करते हैं तो आपको नहीं लेगा। ठीक है, आधा घंटा तक होता है ले लेगा। अगला है उत्तर पुस्तिका निरीक्षक को एक बार सौंपी जा चुकी हो वह किसी भी हालत में आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, तो आपको सर को एग्जामिनर जो रहेंगे आपके उसको डायरेक्टली नहीं देना है। ठीक है, जब आप कंफर्म हो जाइएगा उसके बाद ही दीजिएगा। नेक्स्ट है परीक्षा कक्ष से प्रश्न पत्र और प्रवेश पत्र यानी कि आपका एडमिट कार्ड और क्वेश्चन पेपर के अलावा अन्य कागजात बाहर ले जाने के लिए आपको अनुमति नहीं है। केवल आप क्वेश्चन पेपर और अपना एडमिट कार्ड ही बाहर ले जा सकते हैं। अगला है प्रश्न पत्र बंटने के ठीक पाँच मिनट पहले घंटी बजाई जाएगी, जो इस बात की चेतावनी होगी कि सभी परीक्षाएँ अपने जितना भी सॉरी परीक्षार्थी हैं अपने स्थान पर बैठ जाएं। चेतावनी की घंटी के बाद परीक्षा या उसके निकटवर्ती स्थानों पर कोई भी बाहरी व्यक्ति को प्रवेश वर्जित रहेगा, अन्यथा उनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, यहाँ पे केवल कार्रवाई लिख रहा है, मैं कानूनी बोल देता हूँ। अगला है परीक्षा बहिष्कार करने या सामूहिक कदाचार करने पर पुनः परीक्षा आयोजित नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट है वीक्षक या केंद्र अधीक्षक को डरवाने, धमकाने या प्रताड़ित करने पर दो से पाँच वर्षों तक विश्वविद्यालय से आपको बाहर किया जा सकता है। नेक्स्ट है परीक्षा को सॉरी परीक्षार्थी को परीक्षा भवन में मोबाइल फ़ोन लाना वर्जित रहता है, ये सब मालूम है आपको। अगला है इस नियम में जो बातें आ नहीं आ सकी हैं उनके संबंध में केंद्र अधीक्षक आवश्यकता अनुसार परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए यथा उचित, मतलब जैसा उचित हो, ठीक है, आदेश दे सकते हैं और उसकी आवश्यकता विश्वविद्यालय को भेज दें, सूचना जो है विश्वविद्यालय को भेज देगा। फिर बोला गया है कि परीक्षार्थी को भाषा लैंग्वेज के अलावा बाकी सभी विषयों की परीक्षा केवल देवनागरिक और हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखना अनिवार्य है। सॉरी, बोला गया है कि केवल भाषा को छोड़ के, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज को छोड़ के और हिंदी लैंग्वेज को छोड़ के, ठीक है, बाद बाकी कोठा लैंग्वेज कोई भी लैंग्वेज हो उसको छोड़ के, बाद बाकी आप किसी भी पेपर का एग्जाम हो आप उसका आंसर हिंदी या इंग्लिश दोनों में कर सकते हैं, चाहे आप बीए हो, बीकॉम हो या फिर बीएससी हो, आप दोनों का आंसर हिंदी या इंग्लिश में कर सकते हैं, यहाँ पे बोल दिया गया है। ठीक है, तो ये बात क्लियर हो गया। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और क्या बताएं, देख लेते हैं और कुछ यदि बताने लायक है तो।
तो यहाँ पे और कुछ भी बताने लायक नहीं है। ओ एम आर पेपर के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो लाऊंगा, उसमें डिटेल में बताना होता है थोड़ा सा, ठीक है। और कौन कौन सा पेपर ओ एम आर में होगा आपको मालूम होना चाहिए। तो आपके तीन पेपर जो है ओ एम आर पे होंगे, बाकी मैं बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो पे। किसी किसी का आई वी एस भी ओ एम आर पे है। तो देखिए यहाँ से आप अपना पी डी एफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, क्लिक here प्रिंट, ठीक है, एडमिट कार्ड, इस पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है इस जगह पे। चलिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और हमारा ये पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।